दोस्तों, jaiprakash power ventures limited की बात करें तो यहाँ पे कुछ बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। jp power को नई रेटिंग एजेंसी की तरफ से रेटिंग दी गई है। कैसी रेटिंग है उसको समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि किसी भी कंपनी को उसका जो बिजनेस का सारा दारोमदार है वो रेटिंग एजेंसी के ऊपर है। जो भी उन्होंने कर्ज लिया उसके ऊपर रेटिंग जो मिलती है उसके हिसाब से ही डिसाइड होता है कि आगे की क्या संभावना बनी है, कंपनी क्या कमज़ोर है या फिर बेहतर तरीके से अपने कर्ज को चुका सकती है। दूसरी तरफ से यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पे notice के माध्यम से क्लेरिफिकेशन मांगा था jp power से कि उन्होंने सेगमेंट वाइज रिजल्ट में अपनी जानकारी नहीं दिया, तो इसको अब कंपनी ने फिर से शेयर किया है कि उन्होंने सेगमेंट वाइज बताया, उसकी सारी जानकारी दे दी है। तो किस सेगमेंट में कितना प्रदर्शन अच्छा रहा है इस बार रिजल्ट में, वो इसकी जानकारी एक्सचेंज को दे दी गई है, उसको समझेंगे। इसके अलावा एक अच्छी गुड न्यूज निकल के आ रही है थर्मल पावर प्लांट को लेकर, जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। jp power की आगे की क्या रणनीति हो सकती है, क्या इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले jp power के कारोबार की बात करें तो देखो कि फ्राइडे को स्टॉक की शुरुआत तो लगभग पॉजिटिव हुई 17.95 पर, क्लोजिंग थी गुरुवार की 17.94 के आसपास। इंट्राडे में 18.11 का हाई भी बन गया, यानी कुछ अच्छी तेजी बनी, लेकिन ऊपर के लेवल से दबाव देखने को मिला। और मिड कैप सेगमेंट में और स्मॉल कैप में ऑलरेडी बिकवाली का जोर था फ्राइडे को, इस वजह से इसने 17.90 का लो बनाया, लेकिन अंत में क्लोजिंग बिल्कुल फ्लैट रही 17.94 पर, जहां पे हमें कोई अपडाउन देखने को नहीं मिली। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले कई दिनों से स्टॉक सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। अगर 12 अगस्त की बात करें तो आप देख सकते हो कि जो क्लोजिंग थी वो 17.83 के आसपास थी और इंट्राडे में एवन 18.25 का हाई भी बना था। 30 अगस्त को भी अगर आप देखें तो क्लोजिंग 17.92 पर रही और 18.11 का इंट्राडे में हाई बना, यानी जो प्राइस 12 अगस्त को थी वही आपको 30 अगस्त को देखने को मिलेगी। और पिछले काफ़ी दिनों से अगर आप देखें तो स्टॉक 17 और 18 के दायरे में ही ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हो कि 21 अगस्त को जरूर स्टॉक 19 तक चला गया था, लेकिन स्टॉक फिर नीचे आया। तो एक तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पे 17.5 के आसपास को एक सपोर्ट मिल रहा है, इसके नीचे स्टॉक नहीं जा रहा है और यहाँ से एक बाउंस बैक की संभावना बन रही है। क्योंकि अगर आप देखें तो 16 अगस्त को 17.66 स्टॉक गया था, उसके बाद स्टॉक ने फिर तेज़ी बतानी शुरू की। तो कुल मिला के देखिए यहाँ से एक सपोर्ट की संभावना बनी और एक अच्छी तेज़ी के लिए स्टॉक तैयार हो रहा है। यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, एक्यूट रेटिंग की तरफ से jp power के ऊपर रेटिंग दी गई है। तो जो बैंक फैसिलिटीज़ है, इस समय जो लोन लिया हुआ है कंपनी ने, 5600 रुपीज़ का लोन है, jp power की रेटिंग को इन्होंने अपग्रेड कर दिया। रेटिंग एजेंसी ने यहाँ पे जो ट्रिपल बी की रेटिंग थी उसको बढ़ा के ट्रिपल बी प्लस कर दिया है। तो एक बड़ा अचीवमेंट है jp power के लिए। इस समय जब इनकी मुख्य कंपनी दिवालिया होने की कगार पे है, कंपनी पूरी तरह से बंद होने की कगार पे है, उस समय रेटिंग को बढ़ जाना बड़ी बात हो जाती है। तो एक्यूट की तरफ से ट्रिपल बी की रेटिंग को बढ़ा के ट्रिपल बी प्लस कर दिया गया। आउटलुक फिलहाल अनचेंज है, स्टेबल पहले भी था और स्टेबल अभी भी है। तो एक्यूट का मानना है कि जो 5600 रुपीज़ का जो बैंकों से लोन लिया गया वो कंपनी आराम से चुका सकती है, उनके पास उतना एसेट है और उतना बिजनेस है जिससे आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, notice जारी करके jp power से क्लेरिफिकेशन मांगा गया था कि उन्होंने जो क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर किया था उस रिजल्ट के अंदर अगर आप देखें तो उन्होंने सेगमेंट वाइज जो कंपनी का रिवेन्यू वो नहीं बताया। तो यहाँ पे देखिए 23 अगस्त के दिन यहाँ पे ईमेल के माध्यम से कंपनी से जानकारी मांगी गई थी। अब कंपनी ने अपना यहाँ पे पीडीएफ जारी कर दिया रिजल्ट का। तो यहाँ पे कंपनी ने अपना जो अलग-अलग सेगमेंट वाइज बिजनेस है उसकी जानकारी दे दी है और ये सारी जानकारी लैक्स में है, इसको खास आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले कंपनी का जो सेगमेंट है वो पावर सेगमेंट, जिसमें कंपनी का इस बार जो रिवेन्यू है क्वार्टर वन में one lakh seventy five thousand four hundred eighty lakh के आसपास रहा है, जो पिछले क्वार्टर में अगर आप देखें तो one lakh fifty seven thousand three hundred seventy lakh के आसपास था। यानी आप क्लियरली देख सकते हो कि पावर सेगमेंट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का रिवेन्यू बढ़ा है। और पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करें तो यह one lakh sixty two thousand eight hundred two lakh के आसपास था। तो उस हिसाब से देखें तो यहाँ पे ईयर ऑन बेसिस पे भी कंपनी का पावर सेगमेंट में रिवेन्यू बढ़ा है। अब पूरे साल का कंपनी का पावर सेगमेंट का रिवेन्यू देखें, मार्च 2024 की बात करें तो यह six lakh four thousand one hundred seventeen lakh rupees के आसपास रहा है। अब कोल सेगमेंट की बात करें तो इस बार nineteen thousand four hundred seventy six lakh rupees के आसपास रहा है, जो पिछले क्वार्टर में six thousand nine hundred fifty lakh rupees के आसपास था। तो कोल सेगमेंट में भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिल रही है और पिछले साल सेम क्वार्टर में ये thirteen thousand nine hundred ninety three lakh rupees के आसपास था। तो क्लियरली देखते हो कि कोल सेगमेंट में भी ईयर ऑन बेसिस पे भी कंपनी ने बहुत ही बेहतर प्रदर्शन किया है। और पूरे साल का अगर कोल सेगमेंट का रिवेन्यू देखें तो वो sixty thousand four hundred two lakh rupees के आसपास रहा है। तो क्लियरली देखते कि कोल सेगमेंट में भी कंपनी ने बेहतर प्रदर्शन किया है। इस बार कंपनी का सैंड माइनिंग के बिजनेस में कोई रिवेन्यू अर्न नहीं हुआ है। पिछले क्वार्टर में देखें तो आपको यहाँ पे five thousand eight hundred seventy seven lakh rupees का लॉस दिखाई देगा। पिछले साल सेम क्वार्टर में यह seven thousand nine hundred eighty nine lakh का टोटल इनको रिवेन्यू मिला था और पूरे साल का seventy two thousand one hundred ninety two, one hundred ninety seven lakh rupees के आसपास रहा है सैंड माइनिंग में। इस तरह से अलग अलग सेगमेंट का मिला के जो टोटल रिवेन्यू बना है वो one lakh ninety four thousand nine hundred fifty six lakh rupees के आसपास इस बार, जो देख सकते हो कि पिछले क्वार्टर में one lakh fifty eight thousand four hundred forty three rupees के आसपास था और पिछले साल सेम क्वार्टर में अगर आप देखें तो one lakh eighty four thousand seven hundred eighty four lakh rupees के आसपास था। तो क्लियरली देख सकते हो कि रिवेन्यू बढ़ा है और पिछले साल पूरे साल की बात करें मार्च 2023 की, तो ये seven lakh thirty six thousand seven hundred sixteen lakh rupees के आसपास रहा है। अब कंपनी के प्रॉफिट की बात करें सेगमेंट वाइज, तो पावर सेगमेंट में इस बार eighty thousand seven hundred seventy four lakh का टोटल कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जो पिछले क्वार्टर में seventy two thousand five hundred fourteen lakh rupees के आसपास था और पिछले साल सेम क्वार्टर में यह fifty two thousand three hundred fifty five lakh rupees के आसपास था। तो क्लियरली देखिए पावर सेगमेंट में इस बार कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले। और पूरे साल का अगर पावर सेगमेंट का प्रॉफिट देखें तो वो two lakh twenty six thousand sixty three lakh rupees के आसपास रहा है। कोल सेगमेंट में देखें तो इस बार seven hundred thirty lakh rupees के आसपास का टोटल इनका प्रॉफिट है, जो पिछले क्वार्टर में सेवन हंड्रेड लाख रुपीज़ के आसपास था और पिछले साल सेम क्वार्टर में देखें तो six hundred eighteen lakh rupees के आसपास था। तो कोल सेगमेंट में भी कंपनी का प्रदर्शन बेहतर है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें या ईयर ऑन बेसिस पे। और पूरे साल का two thousand six hundred thirty lakh rupees का कंट्रीब्यूशन है कोल सेगमेंट का। यहाँ पे माइनिंग सेगमेंट में इस बार कोई प्रॉफिट नहीं, पिछली बार one thousand sixty one lakh rupees का टोटल प्रॉफिट था, पिछले साल सेम क्वार्टर में एटी एट लाख रुपीज़ के आसपास था और पूरे साल का one thousand one hundred sixty eight lakh rupees के आसपास रहा। अब यहाँ पे टोटल कंपनी का प्रॉफिट देखें इस बार तो eighty one thousand four hundred twenty lakh rupees के आसपास रहा, जो पिछले क्वार्टर में one thousand one lakh seven thousand five hundred fifty four lakh rupees के आसपास था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट कम होता हुआ दिखेगा, लेकिन पिछले साल सेम क्वार्टर में ये fifty two thousand eight hundred nineteen rupees के आसपास था। तो उस हिसाब से ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पे कंपनी ने जानकारी एक्सचेंज को दे दी है कि हमने सेगमेंट वाइज भी सारा बिजनेस बताया, कहीं पे कोई कमी नहीं रखी है और अगर कुछ है तो इसकी फिर से हम ये इसकी जानकारी दे रहे हैं, आप उसको शेयर कर सकते हैं आगे। एक जो अच्छी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, जिससे कि लोगों को लग रहा है कि आने वाले समय थर्मल पावर प्लांट सारे बंद हो जाएंगे और jp power का कामकाज भी बंद होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आने वाले समय सरकार ने जो अपनी योजना बनाई उसके हिसाब से 2032 तक 80 गीगावाट की थर्मल पावर प्लांट की कैपेसिटी को और ऐड किया जाएगा, क्योंकि जिससे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है वो सिर्फ ग्रीन एनर्जी के माध्यम से पूरा नहीं हो सकता। और इसीलिए यहाँ पे इकरा रेटिंग की तरफ से जो जानकारी दी गई है, इकरा ने इस रिपोर्ट में कहा है कि आने वाले 2032 तक 80 गीगावाट की कैपेसिटी और ऐड होगी और ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है jp power के लिए। तो ऐसे में हमें लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर jp power में निवेश करना चाहिए। वो कंपनी इस समय काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में आने वाले समय ये बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.